नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल स्टार गेज 11 में। आज हम बात करेंगे राहु के 12 भावों में क्या फल होता है। राहु एक ताकतवर ग्रह है, किसी भी राशि को रूल नहीं करता ये, पर इसके इतनी ताकत है कि ऋषियों ने भी इन्हें ग्रह का दर्जा दिया है। राहु क्या है? राहु बहुरूपिया है। राहु एक भ्रम भी है। राहु ध्यान को रिप्रेजेंट करता है। साउथ वेस्ट डायरेक्शन को भी राहु रूल करता है। अगर राहु लग्न में हो तो इसकी पोजीशन अच्छी नहीं मानी जाती। जब राहु लग्न में हो तो सूर्य कुंडली में जहाँ भी हो उसे ग्रहण लगता है। जिस भाव में सूर्य होगा तो उसी भाव से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है। लग्न में राहु व्यक्ति को स्वार्थी बनाता है। राहु लग्न वाला व्यक्ति सच्चा मित्र नहीं होता और इसे अपने मित्रों से भी धोखा ही मिलता है। निर्णय लेने में भी यह अक्षम होते हैं। जैसे अगर राहु लग्न में हो और सूर्य खाना नंबर दस में हो तो व्यक्ति को करियर से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है। दूसरा घर वेल्थ का होता है और धन का भी घर दूसरा ही होता है। यहाँ राहु हर चीज़ को अस्थाई बनाता है। दूसरे घर के राहु की स्थिति रोलर कोस्टर जैसी होती है। राहु ससुराल का भी कारक है। राहु दो वाले को ससुराल से आर्थिक मदद मिलती है। जब राहु दो में हो तो इसे कोई ना कोई लत ज़रूर लग जाती है। तीसरा घर भाई बहनों का होता है। तीसरे घर को मंगल रूल करता है। राहु और मंगल दोनों शत्रु ग्रह हैं। अपने भाई से दूर रहें तो अच्छा है, और वैसे अगर इनके अपने भाई बहनों से बनती है तो भी लाइफ में तरक्की नहीं कर पाता। अगर ये अपने भाई बहनों से दूर रहकर किसी दूसरे शहर में काम करें तो इसको तरक्की मिलती है। कान और गले से रिलेटेड प्रॉब्लम भी हो सकती है, क्योंकि तीसरा घर संक्रमण का भी होता है। चौथा घर राहु की अच्छी प्लेसमेंट है। जब राहु खाना नंबर चार में हो तो टॉयलेट में तोड़फोड़ नहीं करनी चाहिए और छत को भी छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए, वरना लाइफ में प्रॉब्लम होती है और मदर को भी हेल्थ इशू हो सकते हैं। घर में सिर्फ हेड बेस्ड पिक्चर्स नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि राहु का सिर्फ सर होता है, शरीर नहीं, इसलिए ऐसी पिक्चर्स को अवॉइड करना चाहिए। राहु चार वाले को सरस्वती की पूजा करनी चाहिए, उन्हें नीले फूल भी चढ़ाने चाहिए। जब राहु खाना नंबर पाँच में हो तो संतान से रिलेटेड प्रॉब्लम भी हो सकती है। एजुकेशन में रुकावट आ सकती है, लेकिन एजुकेशन रुकती नहीं है। स्टमक से रिलेटेड इशू भी हो सकते हैं। जब राहु पांचवें घर में होता है तो व्यक्ति को अंधभक्त बनाता है। जब पांचवें घर में राहु सही से सही फल ना दे रहा हो तो व्यक्ति सोचता है कि उसे कोई सपोर्ट क्यों नहीं कर रहा। प्रीवियस कर्मों के कारण से ही उसको अच्छे रिलेशन भी मिलते हैं, लेकिन ये लोग बहुत ही प्रैक्टिकल होते हैं। जब राहु छठे घर में होता है तो यह राहु की एक ताकतवर प्लेसमेंट होती है। अचानक धन लाभ भी हो सकता है। ये लोग अपनी मर्ज़ी के खुद मालिक होते हैं। यह बिना मर्ज़ी के कोई भी इनके मन की बात नहीं जान सकता। यहाँ राहु उच्च का होता है और इनके दोस्त इनके साथ अच्छा बिहेव नहीं करते। छठे घर में राहु परफेक्ट होता है। मेमोरी इनकी ज़रूरत से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है और यहाँ इनकी इनकम अस्थाई होती है। सातवां घर राहु के दुश्मन ग्रह का है। यहाँ शुक्र रूल करता है। शुक्र से राहु के रिलेशन अच्छे नहीं होते। सातवां घर रिलेशनशिप का भी है और मैरिड लाइफ ज़्यादा अच्छी नहीं होती। सातवें घर का राहु लव मैरिज और इंटरकास्ट मैरिज भी करवा सकता है। आठवां घर राहु की बैड प्लेसमेंट है। आठवें घर का सिग्निफिकेटर मंगल है, जो राहु का दुश्मन है। राहु यहाँ नुकसान करता है। राहु आठ वाले के घर में सीलन बहुत अधिक होती है और इसी वजह से उन्हें धन की भी हानि होती है। जब तक सीलन होती है तब तक धन की भी हानि होती रहती है। वर्षफल में अगर राहु खाना नंबर आठ में हो तो व्यक्ति को जो को जो कोयले को पानी में बहाना चाहिए। ये ये उन्हें तभी करना चाहिए जब कोई बीमारी या कोर्ट केस में दिक्कत आ रही हो तो। और उस जब जहाँ इन्वेस्टमेंट करता है वहाँ भी इसे धन की हानि ही होती है। घर में लीकेज प्रॉब्लम भी होती है। नौवें घर का सिग्निफिकेटर ग्रह गुरु है, जो पिता को सपोर्ट नहीं करता। पिता को आर्थिक और शारीरिक प्रॉब्लम भी हो सकती है। यहाँ राहु किस्मत को भी खराब करता है। नौवें घर के राहु वाले व्यक्ति को सोना नहीं बेचना चाहिए।
दसवें घर का सिग्निफिकेटर शनि है। राहु शनि का एजेंट है। राहु दस वाले का इंटरेस्ट पॉलिटिक्स में होता है। इनका पॉलिटिक्स से अच्छा खासा लिंक भी हो सकता है। राहु दस वाले व्यक्ति जो भी स्टडी करते हैं, ये लोग उससे धन नहीं कमा पाते, बल्कि जिन कामों को करके कोई व्यक्ति धन कमाएगा ऐसा कोई सोचे भी नहीं, ये उन तरीक़ों से धन कमाते हैं। राहु ग्यारह वाले के ससुराल से रिलेशन अच्छे नहीं होते। राहु गुरु को भी खराब करता है। जब राहु ग्यारहवें घर में गोचर करता है या वर्षफल में जब राहु ग्यारहवें घर में हो तो पिता को कष्ट देता है। यहाँ राहु काफ़ी बैड रिजल्ट देता है। जो लोग यूज़फुल नहीं लगते इन्हें, उन्हें से ये कट कर लेते हैं। राहु बारहवें घर में हो तो स्थिति ज़्यादा अच्छी नहीं होती, खर्चे बहुत अधिक होते हैं, लेकिन व्यक्ति को फॉरेन से भी कनेक्शन होते हैं जिससे इसको लाभ मिलता है। राहु बारह वाले को गलत जगह पर धन को खर्च नहीं करना चाहिए। गलत जगह पर धन खर्च करने से व्यक्ति को जेल भी जाना पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ व्यक्ति को बारहवां घर नींद का भी है, जिससे अच्छी नींद के लिए भी ये परेशान रहता है। तो राहु को शांत करने के लिए जौ और नारियल का दान करना चाहिए, जिससे राहु थोड़ा शांत होता है और व्यक्ति के कष्टों को थोड़ा आराम मिलता है। तो ये थी राहु के बारह घरों में क्या फल होता है के बारे में जानकारी। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।